हमारे साथ मनोज पांडे घोसी से बने हुए हैं। मनोज, जरा घोसी का माहौल हमें दिखाएं जरा, क्योंकि यहां भी टक्कर थोड़ी जबरदस्त है। दोपहर के 12 बज गए हैं, यूपी में तो इन दिनों तापमान 45 से 40 डिग्री है। अभी किस तरह का माहौल, रुझान लोगों में मतदान के प्रति दिख रहा है वहां पर?
जी, घोसी का जो माहौल है वो बड़ा खुशनुमा है। खुशनुमा इसलिए है, जब से वोटिंग स्टार्ट हुई यानी सुबह 7 बजे से मतदाता लगातार निकल रहे हैं और ये बुनकरों का ताना बाना कहे जाने वाला ये शहर है और इस शहर में बुनकरों के साथ यहाँ पर जो विकास मुद्दा है और अन्य मुद्दे हैं वो थोड़ा सा उसका शोर कम है। यहाँ पर जाति जो मुद्दा है, जाति समीकरण, वो मुद्दा बढ़ चढ़ के उभर रहा है। उसका कारण यह है कि यहाँ पर राय और राजभर की लड़ाई सामने है, यानी एनडीए और इंडिया गठबंधन। अनिल राजभर तो दूसरी तरफ राजीव राय इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी हैं। तो यहाँ पर जो जनता है वोट डाल के आई है, इन्हीं से जानते हैं कि जाति समीकरण हावी है या विकास या रोजगार या बेरोजगारी। क्या नाम है आपका?
मदन चंद।
क्या सोच करके आपने वोट डाला, क्या मुद्दा है?
विकास के मुद्दे पर।
विकास के मुद्दे पर। और ये जो बता रहे हैं अभी कुछ लोग कि जाति मुद्दा था जो है,
नहीं, कोई जाति मुद्दा नहीं। जाति मुद्दा उनके लिए जो जाति जाति का खेल खेलते हैं, जो राष्ट्रवाद और देशभक्ति और विकास के मुद्दे को लेकर के चलते हैं, उनके लिए विकास ही दृष्टि है।
क्या नाम है आपका?
अभिषेक मद्धेशिया।
क्या था जब आप वोट कास्ट कर रहे थे, डाल रहे थे, तो क्या था दिमाग में? बेरोजगारी, महंगाई, लोकल मुद्दा, चेहरा?
ये मुद्दा जो है ये बहुत बड़ी मुद्दा है, ये देश का संविधान बचाने की मुद्दा है और साथ ही साथ ये जो नौजवान बेरोजगार है, बेरोजगारों के लिए जो ये मुद्दा है। किसान परेशान, व्यापारी वर्ग सबसे ज़्यादा परेशान है इस सरकार में। व्यापारी वर्ग इस वजह से परेशान है कि मध्यम वर्ग के जो व्यापारी है वो आए दिन महंगाई के वजह से ज़्यादा ही परेशान है। इस वजह से जो है महंगाई ज़्यादा वो।
महंगाई ज्यादा है तो महंगाई भी एक मुद्दा। जो आप ये कह रहे हैं कि आप जब मतदान डाला आपने, जब वोट कास्ट किया, तो क्या था दिमाग में आपके?
मेन विकास का मुद्दा था, विकास का।
विकास मुद्दा था। तो यहाँ क्या ये जाति फैक्टर नहीं चल रहा है?
नहीं, जाति फैक्टर नहीं, नहीं।
नहीं चल रहा है। तो ये चीजें हैं, आप देख रहे हैं कि किसी का जाति फैक्टर है तो किसी का विकास, तो किसी का रोजगार मुद्दा।
ठीक है, अब
जी बिल्कुल, घोसी में आपने बात करी मुद्दों को लेकर के और नाम लिया अनिल राजभर का। तो अनिल राजभर का मैं बता दूं कि ठीक मतदान से एक दिन पहले जो उनका वीडियो वायरल हो रहा है वो मंच पे प्रणाम करने का हो रहा है, दंडवत होने का हो रहा है, वो चर्चा का विषय बना हुआ है। हालांकि अब आते हैं घोसी की जनता के पास और उनके मुद्दे उन्हीं की जुबानी सुनते हैं, लेकिन महिलाओं से जानेंगे पहले हम, पुरुषों से बाद में। पहले महिलाएं देखिए बड़ी तादाद में ये यहाँ से जा रही थी, रुके हैं और बात करने के लिए रुकी हुई हैं, काफी देर तक इन्होंने इंतजार किया। क्या नाम है मैडम आपका?
अनीता गुप्ता।
जब आप वोट डालने गए क्या था दिमाग में? महंगाई, लोकल मुद्दा, सड़क, बिजली, पानी।
ऐसा कुछ नहीं, देश के विकास को मतलब मेन मुद्दा था।
देश का विकास,
हाँ, देश के विकास को मद्देनजर रखते हुए हमने वोट किया।
देश का विकास हो, इसको लेकर के उन्होंने वोट किया। मैडम क्या नाम है आपका और आपने क्या सोच करके वोट डाला है?
रजनी गुप्ता।
महंगाई, बदलाव,
सब विकास के लिए, सबका विकास हो, हर एक चीज़ का विकास हो, उसके लिए वोट डाले हैं। सिर्फ महंगाई के लिए नहीं, हर एक चीज़ का विकास हो।
हर चीज का विकास हो। आपने क्या सोचा मैम?
वही बात सेम।
सेम भाई, विकास।
विकास के लिए।
अच्छा ये बताइए, जहां रहते हैं वहां कोई एक बताइए कि क्या विकास हुआ?
अरे हमारे मोहल्ले में गरीब जिसका घर नहीं था घर बन गया।
घर बन गया, बिल्कुल बिल्कुल घर बन गया। अब आते हैं पुरुषों के पास। क्या नाम है आप? तो अंगोछा अंगोछा डाल करके बाहर गर्मी में लगाए हुए हैं, तो क्या सोच करके वोट डाला है आपने?
सोचा तो है कि इस बार भी भाजपा की सरकार बनेगी अच्छी तरह से, और जिस तरह विकास हो रहा है और ज़्यादा विकास होना चाहिए।
युवा भी हैं, युवा से जानते हैं क्या सोच करके वोट दिया बेटा? बेरोजगारी, रोजगार, महंगाई, क्या सोच करके?
जी सर, इस बार के चुनाव में ये सारे मुद्दे काम करेंगे। बेरोजगारी है, युवा की परेशानियां हैं, घोटाला है, देश की जनता का स्वास्थ्य है। जैसा कि हम सभी देखते हैं कि ये अभी फ़िलहाल में इलेक्टोरल बॉन्ड का जो घोटाला सामने दिख रहा है, इस पर वर्तमान सरकार चुप है, अपनी राय नहीं।
इलेक्टोरल बॉन्ड का हंगामा कहाँ हुआ है और घोसी तक मार है उसकी, मतलब ये मुद्दा भी है, इलेक्टोरल बॉन्ड भी ध्यान में है। क्या आप क्या सोचते हैं, आपके ध्यान में क्या था जब आप वोट कास्ट कर रहे थे?
हमारे मुद्दा ये था सर कि ये सरकार को चेंज करना है, क्योंकि ये बलात्कारियों को टिकट दे दिया जा रहा है और कोई इस पर कोई सुनवाई नहीं हो रही है। ईडी सीडी का तुरंत जाकर वहाँ पे छापा पड़ जा रहा है, कुछ भी हो जा रहा है। और रही बात की यहाँ पे हमको कुछ सही नहीं लगा, इसलिए हमको सरकार चेंज करनी है। और सरकार
अच्छा, बदलाव, बदलाव ये कह रहे हैं, बदलाव। आपने क्या सोच करके वोट किया?
बदलाव तो सर पहले से ही हो चुका है और मेरा एक ही मानना है, सभी मुद्दों का एक ही जवाब, मोदी सरकार।
सभी मुद्दों का एक ही जवाब, मोदी सर। चलिए अब आप क्या कहते हैं?
जी सर, ये जो सरकार चल रही है बहुत अच्छा चल रहा है। और सबसे पहली बात ये है कि जो फ्री का राशन मिल रहा है और कोई सरकार में अब तक नहीं मिला था, और इससे जनता काफ़ी खुश है और मोदी सरकार को।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो महिलाओं से जब पूछा जा रहा है कि किस मुद्दे को लेकर वो डाल रहे हैं, तो उनके जहन में महंगाई सबसे बड़ा मुद्दा है, विकास सबसे बड़ा मुद्दा है। युवा जो पढ़े लिखे हैं वो इलेक्टोरल बॉन्ड का।